सब्सक्राइब करें मेरा channel super technology. Latest videos के लिए बेल आइकॉन दबाएँ।
Welcome to my channel super technology. मेरा नाम मनदीप दुड। दोस्तों O V D S S app को यूज़ करना टीचर एंड स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही ईजी है। इस ऐप को यूज़ करने के लिए कोई भी अकाउंट नहीं क्रिएट करना पड़ता, ना ही कोई ईमेल आईडी फिल करना पड़ता है। टीचर लिंक के थ्रू स्टूडेंट्स को होमवर्क सेंड कर सकते हैं एंड स्टूडेंट्स भी लिंक के थ्रू टीचर को रिस्पॉन्ड कर सकते हैं। इस ऐप को यूज़ करने से आपके मोबाइल की डाटा स्टोरेज या गूगल ड्राइव की स्टोरेज यूज़ नहीं होती। अभी हम वीडियो में देखने वाले हैं कैसे टीचर्स ने O V D S S के थ्रू लिंक क्रिएट करके स्टूडेंट्स को Google Classroom में होमवर्क सेंड करना है एंड कैसे स्टूडेंट्स ने इस ऐप के थ्रू लिंक क्रिएट करके Google Classroom पे रिस्पॉन्ड करना है। ये सभी देखने के लिए बने रहे मेरी वीडियो के एंड तक।
दोस्तों, लेफ्ट फ़ोन को हम as a teacher phone use करेंगे, राइट फ़ोन को हम as a student phone use करेंगे। दोस्तों, सबसे पहले टीचर ने प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहाँ पे टाइप करना है O V D S S. आपने फर्स्ट ऐप पे क्लिक करना है, उसके बाद इंस्टॉल पे क्लिक करना है। इंस्टॉल होने के बाद ओपन पे क्लिक करना है। दोस्तों, जैसे ही आप ओपन पे क्लिक करोगे तो आपके पास कुछ इस टाइप की स्क्रीन शो हो जाएगी। दोस्तों, अगर आप O V D S S को विदाउट इंस्टॉल किए मोबाइल या लैपटॉप में यूज करना चाहते हो तो आपने ब्राउजर में टाइप करना है O V D S S dot com. दोस्तों, सबसे फर्स्ट ऑप्शन मिलती है लेफ्ट पे थ्री बार्स की। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हो तो फर्स्ट ऑफ ऑल ऑप्शन आ रही है क्रिएट पोस्ट की। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आप न्यू पोस्ट क्रिएट कर सकते हो। आफ्टर that option आएगी माई पोस्ट की। दोस्तों, जो भी आप पोस्ट क्रिएट करोगे तो आपके पोस्ट ऑटोमेटिकली सेव हो जाएंगे विदाउट साइन इन। अगर आप किसी अदर पीसी में या किसी अदर मोबाइल में सेम पोस्ट को यूज करना चाहते हो तो आपने लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आप किसी अदर पीसी में भी यूज कर सकते हो। जैसे यहाँ पे लॉगिन विद फेसबुक की ऑप्शन आ रही है और इन कमिंग टाइम आपको यहाँ पे लॉगिन विद गूगल की ऑप्शन भी मिलने वाली है। और दोस्तों, अभी हम देखते हैं कि यूज कैसे करना है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपने टाइटल पे क्लिक करके टाइटल क्रिएट करना है। जैसे यहाँ पे मैं राइट कर रहा हूँ असाइनमेंट वन, उसके बाद आपने फाइल पे क्लिक करना है। दोस्तों, जैसे ही आप फाइल पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे ऑप्शन आ रही है न्यू डॉक्यूमेंट की, प्रीव्यू की। आप प्रीव्यू भी देख सकते हो कि आपका डॉक्यूमेंट किस टाइप का रेडी हुआ है। उसके बाद ऑप्शन आ रही है प्रिंट की। नेक्स्ट एडिट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको शो होगा cut, copy, paste, select all, find and replace. उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आ रही है व्यू की। जैसे आप व्यू पे क्लिक करते हो visual aids, show invisible characters, show blocks, preview and full screen. Next option आ रही है इंसर्ट की, जिसको हम बाद में देखने वाले हैं एंड हम इसे यूज भी करेंगे। नेक्स्ट ऑप्शन आ रही है फॉर्मेट की। दोस्तों, जैसे आप फॉर्मेट पे क्लिक करते हो तो आप यहाँ पे bold, italic, underline, strike through, superscript and subscript, code, format, blocks, fonts, size, aligns, text colour and background colour भी आप यूज कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है ये टूल्स की। जैसे आप यहाँ टूल्स पे क्लिक करते हो तो आप वर्ड काउंट भी कर सकते हो। दोस्तों, नेक्स्ट ऑप्शन है ये टेबल की। जैसे आप यहाँ टेबल पे क्लिक करते हो तो आप यहाँ पे क्लिक करके टेबल भी क्रिएट कर सकते हो, रो, कॉलम एंड सेल भी ऐड कर सकते हो। दोस्तों, जैसे यहाँ पे टीचर को डिस्क्रिप्शन भी राइट कर सकता है, लाइक टीचर ने राइट करने के बाद इंसर्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही इंसर्ट पे क्लिक करेगा तो यहाँ पे ऑप्शन आएगी इमेज की, लिंक की। आपको यूट्यूब का लिंक भी शेयर कर सकते हो एंड आप मीडिया भी ऐड कर सकते हो। एंड अगर आप कोई टेबल ऐड करना चाहते हो तो टेबल भी ऐड कर सकते हो। एंड अगर आपको special character like math teachers कुछ ऐड करना चाहते हो तो यहाँ पे लाइक तो यहाँ पे स्पेशल करेक्टर भी यूज़ कर सकते हो। जैसे यहाँ पे मैं अभी एज ए टीचर इमेज पे क्लिक करूँगा, ब्राउज पे क्लिक करना है। ब्राउज पे क्लिक करने के बाद सोर्स सेलेक्ट करना है जहाँ पे आपका क्वेश्चन पेपर या कोई मटेरियल सेव्ड है, तो आपने उस मटेरियल को सेलेक्ट करके डन पे क्लिक कर देना है। तो जो भी आपने जेपीजी ऐड किया उसकी ऑटोमेटिकली विड्थ एंड हाइट आपको शो होगी। उसके बाद आपने सेव पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सेव पे क्लिक करोगे तो आपकी जेपीजी इंसर्ट हो जाएगी। एंड दोस्तों जो भी आपने यहाँ पे राइट किया, अगर आप उसका कोई बोल्ड करना चाहते हो या कोई आप फॉन्ट्स का कलर चेंज करना चाहते हो तो आप यहाँ पे क्लिक करके फॉन्ट्स का कलर भी चेंज कर सकते हो। एंड दोस्तों अगर आप बैकग्राउंड कलर चूज़ करना चाहते हो तो आप यहाँ पे क्लिक करके बैकग्राउंड कलर भी चेंज कर सकते हो। दोस्तों अटैचमेंट को ऐड करने के बाद टीचर ने यहाँ बॉटम पे ड्रैग करना है। यहाँ पे आपको शो होगा ट्वेल्व वर्ड्स, जो भी हमने यहाँ पे वर्ड्स लिखे हैं उनकी काउंटिंग यहाँ पे शो हो जाएगी। एंड क्रिएट पोस्ट पे क्लिक करना है तो आपकी पोस्ट क्रिएट हो जाएगी। दोस्तों पोस्ट क्रिएट होने के बाद आप यहाँ थ्री डॉट्स पे क्लिक करके माई पोस्ट पे क्लिक करके भी पोस्ट को शेयर कर सकते हो। अदरवाइज आपके पास यहाँ पे ऑप्शन शो हो रही है जनरेट PDF की, वर्ड डॉक्यूमेंट की, जनरेट टेक्स्ट की एंड कॉपी लिंक की। आप यहाँ पे क्लिक करके जनरेट PDF भी कर सकते हो। जैसे हम यहाँ पे मैं क्लिक करके PDF मैंने जनरेट कर लिया है। दोस्तों यहाँ पे मेरे पास एज ए PDF भी जो डॉक्यूमेंट था वो सेव हो गया है। एंड अगर आप लिंक के थ्रू सेंड करना चाहते हो तो आपने यहाँ कॉपी लिंक पे क्लिक करना है। जैसे ही आप कॉपी लिंक पे क्लिक करोगे तो आपके पास यहाँ पे शो होगा success link copied. Teacher Google Classroom के थ्रू या व्हाट्सएप के थ्रू भी इस लिंक को शेयर कर सकता है। दोस्तों टीचर ने क्लासरूम में क्लास वर्क पे क्लिक करना है एंड प्लस पे क्लिक करना है एंड जैसे असाइनमेंट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपने टाइटल राइट कर देना है असाइनमेंट। उसके बाद डिस्क्रिप्शन में आपने इस लिंक को लॉन्ग प्रेस करके पेस्ट कर देना है। टीचर यहाँ पे ड्यू डेट डाल के स्टूडेंट्स को वर्क सेंड कर सकता है। जैसे स्टूडेंट अपने फ़ोन को रिफ्रेश करेंगे, क्लासरूम को रिफ्रेश करेंगे तो स्टूडेंट के पास यहाँ पे असाइनमेंट शो होगी। एंड जैसे स्टूडेंट इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो स्टूडेंट के पास यहाँ पे ऑप्शन आएगी ब्राउज़र के थ्रू ओपन करने की, तो स्टूडेंट ने ब्राउज़र को सिलेक्ट करना है। दोस्तों यहाँ पे स्टूडेंट के पास जो वर्क था वो इजीली शो हो गया है। अगर स्टूडेंट यहाँ से रिवर्ट करना चाहता है तो स्टूडेंट यहाँ से भी रिवर्ट कर सकता है क्रिएट पोस्ट पे क्लिक करके। एंड अगर स्टूडेंट ऐप को इंस्टॉल करना चाहता है अपने फ़ोन में तो आप अपने फ़ोन में भी ऐप को इंस्टॉल कर सकता है। लेकिन मैं आपको ऐप के थ्रू शो करूंगा कि स्टूडेंट ने ऐप के थ्रू कैसे रिस्पॉन्ड करना है। तो स्टूडेंट ने भी ऐसे Ovdss app को अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है, जैसे मेरे फ़ोन में ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। उसके बाद ओपन पे क्लिक करना है। ओपन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे टाइटल राइट करना है, असाइनमेंट फर्स्ट रिस्पॉन्स।
उसके बाद स्टूडेंट ने अपने यहाँ पे नेम राइट करना है, अगर नेम रोल नंबर या कोई अदर डिटेल्स स्टूडेंट राइट करना चाहता है। आफ्टर that insert पे क्लिक करना है। इंसर्ट पे क्लिक करने के बाद इमेज को सिलेक्ट करना है। इमेज को सिलेक्ट करने के बाद अपलोड पे क्लिक करना है एंड ब्राउज फॉर इमेज पे क्लिक करना है। उसके बाद सोर्स सेलेक्ट करके इमेज को इंसर्ट कर देना है। दोस्तों जैसे इमेज को सिलेक्ट करेगा स्टूडेंट तो इमेज ऑटोमेटिकली अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पे विड्थ एंड हाइट शो होगी इमेज की। आफ्टर that save पे क्लिक करना है। दोस्तों फर्स्ट इमेज ऐड करने के बाद अगर आप सेकंड इमेज ऐड करना चाहते हो तो जो आपने पहले इमेज अपलोड किया वो इमेज अनसेलेक्टेड होनी चाहिए। जैसे यहाँ पे जो ब्लू कलर है it means image already selected है। तो आपने यहाँ कहीं पे भी आउटसाइड पे क्लिक करना है। आउटसाइड पे क्लिक करने के बाद आपने एक स्पेस पे क्लिक करना है। उसके बाद आपने नेक्स्ट इमेज इंसर्ट करनी है। तो फिर से आपने इंसर्ट पे क्लिक करना है एंड इमेज पे क्लिक करना है, फिर से अपलोड पे क्लिक करना है एंड ब्राउज इमेज करनी है एंड इमेज को सिलेक्ट करके फिर से अपलोड कर देना है एंड सेव पे क्लिक करना है। दोस्तों अभी यहाँ पे सेकंड इमेज भी अपलोड हो गई है। एंड दोस्तों अगर आप कोई और इमेज ऐड करना चाहते हो तो आप यहाँ पे नेक्स्ट इमेज भी ऐड कर सकते हो। एंड अगर आप किसी इमेज को डिलीट करना चाहते हो तो अपने इमेज को सिलेक्ट करना है। इमेज को सिलेक्ट करने के बाद आपने स्पेस पे क्लिक कर देना है तो इमेज डिलीट हो जाएगी। जैसे यहाँ पे मैं सेकंड इमेज को, दोनों इमेज को मैंने डिलीट कर दिया है। दोस्तों अगर आप यहाँ पे अंडू करना चाहते हो तो आपने एडिट पे क्लिक करना है एंड उसके बाद अंडू पे क्लिक कर देना है। फिर से आपने एडिट पे क्लिक करना है, फिर से अंडू पे क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पे मेरी फिर से दोनों इमेज वापस आ गई हैं जो मैंने अभी डिलीट की थी। अगर आप प्रीव्यू देखना चाहते हो अपने काम का तो आपने यहाँ प्रीव्यू पे क्लिक करना है। जैसे ही आप प्रीव्यू पे क्लिक करोगे तो आपके पास यहाँ पे आपका वर्क शो हो जाएगा। जैसे हमने यहाँ पे नेम मैनुअली राइट किया था, आफ्टर that आपने क्लोज पे क्लिक करना है। क्लोज पे क्लिक करने के बाद आपने क्रिएट पोस्ट पे क्लिक करना है। आप उससे पहले आपने श्योर कर लेना कि आपने टाइटल का नेम राइट किया या नहीं किया। उसके बाद क्रिएट पोस्ट पे क्लिक करोगे तो आपकी पोस्ट क्रिएट हो जाएगी। आफ्टर that आपके पास यहाँ पे ऑप्शन आएगी ऑप्शंस की। दोस्तों अभी यहाँ पे मैं थ्री डॉट्स पे क्लिक करके पोस्ट को सेंड करूंगा। जैसे ही आप माई पोस्ट पे क्लिक करोगे तो आपके पास यहाँ पे पोस्ट का स्टेटस एक्टिव शो हो रहा है एंड एडिट भी कर सकते हो। एंड अगर आप ओपन करना चाहते हो आपने ओपन पे क्लिक करना है। ओपन पे क्लिक करने के बाद आपके पास फिर से ऑप्शन शो हो जाएगी। आपने ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। ऑप्शन को सिलेक्ट करने के बाद आप कॉपी लिंक पे क्लिक करके लिंक सेंड कर सकते हो। अगर आप PDF डाउनलोड करना चाहते हो तो आपने जनरेट PDF पे क्लिक करना है। अगर आप शेयर पे क्लिक करके सेंड करना चाहते हो तो यहाँ से भी आप डायरेक्ट व्हाट्सएप के थ्रू या किसी other source like Gmail, Telegram, SMS किसी भी सोर्स के थ्रू लिंक सेंड कर सकते हो। जैसे यहाँ पे मैं कॉपी लिंक करूँगा, आप यहाँ से भी कॉपी लिंक कर सकते हो। जैसे आप यहाँ पे कॉपी लिंक करोगे तो आपके पास यहाँ पे शो होगा सक्सेसफुल लिंक कॉपीड। दोस्तों उसके बाद स्टूडेंट ने फिर से Google Classroom में विजिट करना है। Google Classroom में विजिट करने के बाद स्टूडेंट के पास यहाँ पे शो होगी ऐड अटैचमेंट, तो स्टूडेंट ऐड अटैचमेंट पे क्लिक करके Link पे क्लिक कर देना है। जैसे स्टूडेंट Link पे क्लिक करेगा तो यहाँ पे Link पेस्ट करने की ऑप्शन आएगी, तो स्टूडेंट यहाँ Link पेस्ट करके ऐड कर देना है। उसके बाद मार्क एज डन पे क्लिक कर देना है एंड मार्क एज डन को फिर से क्लिक करना है। यहाँ पे शो हो गया work submitted. Student and teacher ने जो भी वर्क सबमिट किया है, किसी भी समय माई पोस्ट पे क्लिक करके आप उस वर्क को फिर से ओपन कर सकते हो, एडिट कर सकते हो एंड सेंड कर सकते हो। दोस्तों, अगर आपकी किसी भी एजुकेशन ऐप की क्वेरी है या कोई सजेशन है तो मेरी वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं आपके हर कमेंट का रिप्लाई करूंगा। Thank you for watching, please subscribe my channel for more technical updates.